Hello friends, welcome back to my channel kitchen with Shraddha. आज मैं आप लोगों के लिए नवरात्रों की फलाहारी रेसिपी लेकर आई हूँ। व्रत वाली इस चाट को आप पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। उपवास में अगर आप लोग एक ही तरह का खाना खा खा कर बोर हो गए हैं तो ये रेसिपी आप लोगों के लिए ही है। इसे मैंने बहुत अलग तरह से बनाया है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब करें। चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इस चाट को बनाने के लिए मैंने तीन से चार चम्मच फ्रेश नारियल ले लिया है, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया था। इसके साथ ही मैंने एक कटोरी मखाने ले लिए हैं, आधा खीरा ले लिया है जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है। इसके साथ ही मैंने एक आलू को भी छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इस चाट में आप फलों को और ड्राई फ्रूट्स को भी बारीक टुकड़ों में काट के डाल सकते हैं। मैं इसमें ज़्यादा कुछ यूज नहीं कर रही हूँ। साथ ही मैंने हरे धनिया और मिर्ची को बारीक काट लिया है, आधा नींबू काट कर ले लिया है। सबसे पहले हम एक बड़े बर्तन में मखाने डालेंगे और इसमें एक गिलास पानी डालकर मखानों को अच्छे से भिगो देंगे। मखानों को हमें अच्छे से फूलने तक भिगोना है। इसके लिए हम 10 मिनट तक मखाने इसी तरह से छोड़ देंगे। 10 मिनट में हमारे मखाने अच्छे से फूल जाएंगे। मैंने मखाने को 10 मिनट के लिए अच्छे से छोड़ दिया था। ये देखिए फ्रेंड्स, मखाने हमारे अच्छे से फूल चुके हैं। देखिए फ्रेंड्स, हाथों से मसलने से मखाने हमारे अच्छे से टूट रहे हैं। हमें इतने ही सॉफ्ट मखाने चाहिए। अब हम सारे मखानों को हाथों से निचोड़ते हुए इनका पानी अलग कर देंगे और मखानों को एक बर्तन में डाल लेंगे। मैंने सारे मखाने निचोड़ कर दूसरे बर्तन में डाल लिए हैं और इसमें जो भी बड़े-बड़े टुकड़े मखाने के रह गए हैं उन्हें मैं इस हाथों से तोड़ दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे मखाने अच्छे से मसल लिए हैं। अब इसमें हम कद्दूकस किया हुआ नारियल डाल देंगे। इसके साथ ही मैंने आलू और खीरा को बारीक काट कर लिया था, उसे भी इसमें डाल देना है। यहाँ पर आप चाहें तो इसमें बारीक कटे हुए टमाटर और बारीक कटे हुए एप्पल को भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने जो हरी मिर्ची और धनिया को काट के रखा था उसे भी इसमें डाल दिया है। इसके साथ ही मैं इसमें आधा छोटा चम्मच काली मिर्ची पाउडर डालूंगी और साथ ही इसमें हमें अपने टेस्ट के अनुसार नमक डालना है। मैंने इसमें सेंधा नमक का यूज किया है क्योंकि हम इसे उपवास के लिए बना रहे हैं। इसके साथ ही मैंने जो नींबू लिया था उसके मैंने बीज निकाल दिए थे, उसका जूस निकाल के हमें इस चाट में डाल देना है।
फ्रेंड्स, अब हमें सारी सामग्री को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देना है। हमारी फलाहारी चाट बनके तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, ये चाट खाने में जितनी टेस्टी है उसके साथ ही ये हल्की और हेल्दी भी बहुत है। इसमें ना तो बिल्कुल घी का यूज हुआ है, ना ही इसे हम लोगों ने पकाकर बनाया है। ये पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाती है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। इसे आप लोगों ने अगर एक बार बना के खा लिया तो आप हर बार इसी को ही बना के खाएंगे और ये चाट झटपट बन के तैयार हो जाती है। हम लोगों का जब व्रत होता है तो बिल्कुल भी काम करने का मन नहीं होता है और ऐसा लगता है कुछ हल्का सा फटाफट बना के खा लिया जाए। इस चाट को आप इस तरह से भी खा सकते हैं और आप चाहें तो इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दीजिए। हल्की सी ठंडी हो जाएगी तो ये चाट खाने में बहुत अच्छी लगती है। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके साथ ही बेल आइकन को दबाएं, जिससे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलें। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।